सिब से पहले बात बलोदा बाजार की आगजनी मामले में अक्शन लिया गया है हिंसा आगजनी मामले में तीन और गरफतारियां हुई हैं बता दे दस जून को कलेक्टरेट में हुई थी तोड़ फोल अब तक 186 आरोपियों के गरफतारी हो चुकी सेसे टीवी वीडियों के आधार पर लगातार गरफतारियां हो रही हैं और अब तीन और की गरफतारी हुई है तो बलोदा बाजार आगजनी मामले में ये बड़ा एक्शन लिया गया है बता दे तीन और आरोपियों के गरफतारी हुई है दस जून को कलेक्टरेट में तोड़ फोल हुई थी शेप्तर घरफतारियां हो चुकी है जादा जानकारी के लिए सहीयू की योगेश कुमार मरसाझ जूडगे हैं योगेश रागजनी मामले में लगातार गरफतारी हो रही है तीन और गरफतारी इसे पूरे मामले पर पूलिस की करवाई जारी है वही एक नया एंगल ने आकि सोसल मीडिया तारा जो भरकाव पोस्ट भी इन पर किये जा रहा है उस पर पूलिस की नजर है कि ऐसे अगर भरकाव पोस्ट किये जा रहा है समाथ मामले को लेकर तो उनकी भी गरफतारी है वही अब तक पूलिस में इस पूरे मामले पर आपको बताने करच्छे तार। कि इसमें घिरबतारी की हैं और आगे भी पुलिस की कारवाइज में जारी रहे जिए ठीक बहुत बहुत शुक्रिया योगे जानकारी को साजा करने के लिए मारपीट की वारदात को लेकर अस्पताल में हडकम मच गया बाद में डॉक्टर्स ने इसे लेकर पुलिस को शिकायत की तो वहीं पुलिस ने वारदात में शामिल तीन बदमाशों को हिरासत में लिया और जानकारी के लिए सहोगी उमेश हमारे साजुड़ गया है उमेश क्या है मामला बताईए यह रतनपूल ठानशेते के समुदाइक स्वासकेंद्र का पूरा मामला है जहां पर CCTV में आप जो वहां पर लगा था वहां पर पुरी घटना जो है कैद हुई है जिस तरीके से दो गूतों के बीच मारपीट हुई है हाथ लात और गूते से मारपीट करते हुए जो बदमात है वो दिखाई दे रहा है जिस समय यह गटना हुई उस समय अस्पताल में कई मरीज जो थे वो इलाज कराने पहुचे थे अपरा तफरी का महाल मज गया था इस बीच डॉक्टरों ने इसकी सूचना ठाने में दी ठ लेकर मारपीट हुई फिलाल पुलिस तीन लोगों को हिरास्त में लेकर पूस्ताज कर रही है और आगे भी किस तरह की कि क्या इसमें और लोग भी सामिल है यह देखने वाली बात होगी लेकिन कहीं न कहीं एक बड़ी घटना निकल कर सामने हैं जिसमें तीन लोगों को संकेर के कोईली बीडा में जान जोखिम में डालने का वीडियो साफ में आया यहां एनिकट डैम को लोग पार करते हुए नजर आए दरसल बारिश के बाद कई गामों का संपर्क टूच चुका है इसे में राशन लेने के लिए लोग जब कोईली बीडा बाजार पहुंचे त और बिना अपनी जान की परवा किये इस तरह से पार कर रहे हैं एनिकट को बड़ी संख्या में लोग हैं राशन लेने के लिए निकले हैं और यहां पर कोई भी हाथसा हो सकता है पर बिना इसकी परवा किये यह सभी निकल पड़े और उधर जश्पुर से भी एक ऐसा ही वीडियो सामती आया जहां डेंगोर जोर नाले को पार करते समय ड्राइवर ने बड़ी लापरवाही बढ़ती स्कूली बच्चों से भरी बस को ड्राइवर ने पार कर आया जबकि नाला उफन रहा था यह तस्वीर आपके सामने कई इसमूरइं आती हैं जब स्कूल बज ड्राइवर् जो है इस तरह की लापरवाईयां करते हैं और वर जान जो फिर में बच्चों की वी डालते हैं और बढ़े हाँ क्व से भी कई बार हो जाते हैं, और यहां पर भी कुछ ऐसी तस्वीर जश्पूर में जहां पर ड्राइवर के लापरवाही दिखे गई, बहुत जादा पानी भरा था, उसके बाद भी पानी इसे ये पार कराई गई, बस स्कूली बच्चे इसमें सवार थे, पर उनकी जान की परवाक किये बिना ये रिस्क प्राइवर के द्वारा लिया गया, सुरजपुर में पॉवर प्लांट का डाम खतरे के निशान के उपर बहरा है, पिछले 24 घंटे से यहां रुक रुक कर बारिश हो रही है, लेकिन फिलहाल डाम के गेट को नहीं खोला गया, चिकनी गाफ के महान नदी पर पॉवर प्लांट का डाम खतरे के लिए गया, बताने गंग्रेल बांट में बारिश के बाद से लगातार पानी बढ़ रहा था, बांट करीब 84 फिस्सद ही भर गया, ऐसे में गेट की फंक्शनिंग को जाचने के लिए सभी 14 गेट खोल दिये गए, हाला कि बांट से छोड़े गए पानी को रूदरी बैराज में रोका जाएगा और इस पानी को फिलहाल महान नदी में नहीं छोड़ा जाएगा, लिहाजा महान नदी के किनारे रहने वाले लोगों के लिए फिलहाल कोई खत्रे की बात नहीं है, पानी बैराज की तरफ छोड़ा जा रहा है, दमतरी कलेक्टर नमरता गांधी जी खुद यहाँ पर मौजूद है, उन्से पूछते हैं कि आज जो गेट खोला गया है, वो किसी सिटी में खोला गया मैं? जो गंग्रेल बांध है, वो भी 84% capacity में चल रहा है, और आज जो गेट खोले जा रहे हैं, वो ट्राइल के रूप में कोले जा रहे हैं, और पानी को रूदरी पर राज पे रोख लिया जाएगा, इसका उद्देश यह है कि आने वाले समय में, क्योंकि गंग्रेल बारिश अच्छी हो रही है, तो जब पानी छोड़ना पड़ेगा, तो गेट्स प्रॉपली बर्क कर रहे हैं और नहीं कर रहे हैं, उसका पूरा ट्राइल करने को ले हैं, अभी जो पानी है, बांध में सपीजिए इंडिया, इसके साहयक बांधों में जो पानी है, उनको लेके जब छोड़ना पड़े, तो गेट्स वर्किंग सिचुएशन में है, कहीं कुछ रिपैर की आवशक्ता है या नहीं होते हैं, यह जो ट्रायल है कि बांध का हाली में उसका पूरा रिपेरिंग किया गया है, और ऐसे में जो उसका फॉंक्शनिंग की मशीने हैं, वो आपात इस्तिती में ज़्यादा पानी छोड़ने की नोबत में प्रॉपर फंशन करते हैं, यह टेस्ट किया जा रहा है, जापर में दो महीने बनी, महीने पहले बनी, गंगालूर से निलसनार के सलख पहली बारश में भैगई है, बीस से तीस किलो मीटर लंबी सलख में पुलिया बनी थी, करीब 56 करोड की लागत से यह सलख बनाई गई थी, आरोप है कि अधिकारियों और ठेकेदार की मिली भगत से इसकी लागत करीब 112 करोड रुपए हो गई, लेकिन पहली बारश में ही यह सलख भैगई, इस से लोगों में काफी नराजगी है, इस्थानी वीजेपी नेताओं ने मुख्यमंतरी से इसकी जाच की मांग भी की है, जगदलपुर पहुचे सीम साई ने भी इसका संग्यान लिया और कहा कि ब्रश्टाचार करने वालों के खिलाफ कारवाई होगी और सरकार इन्हें भक्षेगी नहीं, ब्रश्टाचारियों को जेल जाना पड़ पर उसके बड़ी दुरभाई की बात कि जिस सड़क और पूल पुलिया निर्मान में भष्टाचार हुआ है, उस सड़क और पूलिया के लिए हमारे पुलिस के जवान सुरक्षा में होते हैं, और नक्सलियों के लगाए जाए अईडी, और कई बार ऐसे होते हैं कि जब हम हमारे जवान आरोपी के दौर पर उस सड़क में सुरक्षा देने जाते तो नक्सलियों के फारिंग में उनकी मौत हो जाते और सहीद हो जाते सहदात पुलिस जवानों के सहदात पर जिस तरीके का भरष्टाचार सुरेच चंद्राकर और प्लीड के अधिकारियों ने काउग होटाचारियों का ताता लगा है जील में जाने का जहे वह सराम में होटाचार किये हो जाहे ब्लूदा बाजार में घायों के मौत के बाद जिला प्रशाथा सन्हार्कत में आया है लापर वाही बरतने को लेकर चार लोगों को हिरासत में लिया गया, बतादे की कलेक्टर के निरदेश पर यह कारवाई हुई है, कांजी हाउस में, 14 गायों की मौट हो गई थी valid और गायों की देख रेकिंगी जिम्मिदारी किसाज समीती की थी, लेकिन गायों को कांजी हाउस में रखने के बाद किसी ने सुध नहीं दी मामले के साफनी आने के बाद आला अधिकारी मौके पर पहुँचे अब जिम्मेदारों पर कारवाई की जा रही है मासमद में चलते ट्रक में आग लग गई नेशनल हाईवे त्रेपन बिरकोनी के पास ये आग लगी है ड्राइवर क्लीनर ने कूट कर अपनी जान बचाई बता दे राइपूर से पश्चिम बंगाल ये ट्रक जा रहा था अचानक से आग लगी और समय रहते ड्राइवर क्लीनर के द्वारा कूट कर जान बचाई गई वरना के दिवों बीश की चपेट में आ सकते थे राइपूर का जिकर करेंगे राज्य करमचारियों को मिल सकता इताफा जियां डी एप में बढ़ोतरी हो सकती है चार प्रतिशत के बढ़ोतरी पंदरह अगस को सीमस आई कर सकते हैं एलां चार प्रतिशत बढ़ोतरी के बाद पचास प्रतिशत डिये हो जाएगा तो डिये में मलहोतरी के पूरे पूरे आसार है ये बड़ी जानकारी इस वक्त आपको दे रहे हैं 15 अगस को सीम साय इसका एलान भी कर सकते हैं इसके घोशना भी कर सकते हैं जदा जानकारी लेंगे हम सयोग आकाश शुकला हमरे साजुड़ गए आकाश कर्मचारियों को बड़ा तौफ़ा मलने की तैयारी है डिये उनका बरसकता है और क्या हम माने के 15 अगस की सितारी इक सामनी आई है इस पर ये एलान भोशना भी हो सकती है सीम के दुवारा जी बिल्कुल 36 गड़ सरकार जो है वो कर्मचारियों को बड़ा तौफ़ा देने की तैयारी कर रही है इसके लिए सभी विवागों से जानकारी मंगाईगी है बता दे अभी सासकी कर्मचारियों को 46% का डिये मिल रहा है जो बढ़कर 50% हो जाएगा 4% डिये में बढ़ोतरी की जा सकती है प्रदेश में 4 लाख से अधिक सरकारी कर्मचारी है सीधा उनको लाब मिलेगा तयारी चल रही है सासनिस्तर पर और संभावता 15 अगस के दिन जो है मुख्यमंत्री विश्टु देव साह सरकारी कर्मचारियों को डिये बढ़ोतरी का ऐलान कर सकते है बता दे कि लगातार जो है वो कर्मचारी डिये बढ़ाने की मांग कर रहे थे और उपिपक्च में रहते हुए भाजपा ने आस्वासंग दिया था ये कहा था कि सरकारी जो कर्मचारी है उनके हित में कई फैसले लिये जाएंगे वेतन विसंगती का मामला हो या मंगाई भत्ते का मामला अन जो विसंगतियां उनको दूर करने का प्रयास लगातार किया जाएगा सरकार बनने के बाद एक सार्थक कदम विश्णुदेव सरकार लगातार सरकारी कमचारियों के लिए उठाते आ रहा है इसके तातों डिये बढ़ाने का जो एलान जो है मुख्यमंत्री विश्णुदेव शाय जल्दे ही कर सकते हैं 15 अगस का तीथी ये बताई जा रही है कि उस दिन भड़ोतरी हो सकती है इसके साथ ही जो है अन्य मांगे जो है वो भी पूरी की जा सकती है जी जी ठीक डी बहुत बहुत शुक्रिया जानकारी को साजा करने के लिए आकाश कवासी रख्मा के बायान पर सीएम साय ने पलटवार किया है कॉंक्रस के आयो उध्या ना जाने के फैसले की अलोचना करते हुए सीएम ने इसे पाप करार दिया है विश्णू देफ साय ने कहा कि भगवान के जर्फं के लिए निमंतरण दिया गया था पाप किया है किसी का भी निमंतरण ठुकराय नहीं जाता है बहले उस कारकं में जाय नहीं जाय राम मंदर के निमंतरन को ठुकरानी की बात को कवासी लख्माने सही ठहराया था साथी बीजेपी को पापी तक करार दिया था जितका रख चकते हैं ये किसा सरकार है बहलता बाजार में भाटा पारा में बड़ी मातरा में दवाईयां फिंकियों ही मिली है दवाईयों को गर्वती महिलाओं के बीच बातने के लिए दिया गया था लेकिन रखे रखे दवाईयों खराब हो गई और एकस्पायर होने के बाद इनको फिंक दिया गया सबसे बड़ी बात यह है कि दवाईयों जब बातने के लिए दी गई थी तो आखिर इनको बाता क्यों नहीं गया तो सरकारी अस्पायर से यह दवाईय जो हैं दी गई थी कि घरवती महिलाएं हैं उन्हें बातनी हैं पर यह दवाईयों तक नहीं पहुंच सकी और रख रख क्या यह एकस्पायरी हो गई खराब हो गई और उसके बाद यह कच्छरे के धेर में फेक दी गई कई बार ऐसी तस्वीरे आती भी हैं अस्पटालों के द्वारा लापरवाही करमचारियों के द्वारा लापरवाही की धवाउं को समय पर वितुरत करना रहता है पर वो किया नहीं जाता है जिसमज़े से दवाईयां एकस्पायर हो जाती हैं खराब हो जाती हैं और उन्हे करेश कच्रेक डेर में कुप सारी रवाया नज़र आरही हैं किया राक़ी में ये एकसपारी और खराभ हैं और आखर खराभ और एकसपारी हो गए तो किस की यहां पर जिम्हदारी थी यह बातने की और क्या उन पर गाज गिरी है। कि ये गवर्मेंट सफपाई होता है इनको बाहर जो बिक्री है उसके नहीं लिखिया जाता लेकिन एक्सपारी दवाईयों को इस तरह से फेकना कहीं ने कहीं बड़ा खत्रा भी हो सकता और देख सकते हैं इन दवाईयों को किस तरह से मवेसी वहां पर मौजूद है और आज फिर माठापारा सहर में जो एक्सपारी जो सीरफ है वहां पर फिकी गई है लिहाजा स्वाब से भाग किस तरह से अपनी लापरवाही दिखा रही हो नजर आ रहा है कि एक्सपारी जो सीरफ है उसको खुले में फिक दिया गया है तो कहीं ने कहीं एक बड़ा खत्रा भी है यह कहा जा सकता है राजेश्वर यासीन जिला बदर है राइपुर में आईए सदिकारी का फर्जी अकाउंट बनाया गया ठगो ने ये फर्जी सोशल मीडिया अकाउंट बनाया है मुखे निर्वाचन पतादिकारी के नाम से मैसिज भिजे प्रदेश के कई कलेक्टर को भी नोटिस दिया है साइबर सेल में इसकी शिकायत भी की गई है बिलासपुर में प्रशासन ने अव्यत कबजे को लेकर कारवाई की है विद्या नगर, विनोबा नगर में सडख पर अव्यत कबजे को नगरनेगम की टीम ने हटा दिया साथी दुकान के सामरी रखे गई सामान को भी जब्द कर दिया साथी इस सडख किनारे लगे ठेले गुम्टियों को भी हटाया गया है बिलाई में टैली पपले के स्कूल में बच्ची से गंदी हरकत को लेकर परिजनों ने प्रधर्शन किया और स्कूल प्रबंदन के किलाफ सक्त गारवाई की मांगी अब भावकों का कहना है कि प्रबंदन मामले को दबाने की कोश़श कर रहा है और पीड़ित को ही स्कूल से निकाल दिया गया कि बच्ची जब से आई है स्कूल में और जब पच्ची गई है उस दोरान बच्ची वास्ट्रूम में नहीं गई है पुरा टाइम वो क्लास्ट्रूम में बैटी हुई है और जब शुरू में ये लास्ट में जब स्कूल एंड हुआ है तो बच्ची जो है क्लास टीचर के साथ जाकर अपनी बच्च में चड़ गई है सवाई वाली बात नहीं है क्योंकि स्कूल का नाम कई था ही नहीं तो उसका कोई अच्चित्य बनता ही नहीं है अगर पेरेंग्स इतनों पेरेंग्स को हमने आने दिया अंदर इसका तो क्लियर कट इंडिकेशन है कि हमें चुपाने के लिए आपरे पास कुछ नहीं है पल्रांपूर्जले के फूली डूमर मेडल स्कूल के हैड मास्टर द्वारा इसकूल में हिडन कैमरा लेकर आने का मामला तूल पकडता जा रहा है हैड मास्टर के विरुध टीचर्स एसोसियेशन ने भी मूचा खोल दिया खंड शिक्षा अधिकारी ने हेड मास्टर को कारण बताव नोटिस जारी किया था अब टीचर्स एसोसियेशन ने भी हेड मास्टर के विरुध कारवाई की मांग के जिला शिक्षा अधिकारी का कहना है कि हेड मास्टर के विरुध विभागिय जांच की जा रही है और आए अब देखेंगे खबरों का ट्वेंटी ट्वेंटी